सबी को जाएं दोस्तों आप सभी का हार्दिक्स हो गता है भारत इस इंडिया पर आशा करता हूं कि आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे तो आज हम आपके लिएक लेटेस्ट एक इंट्रोस्टिंग और एक बहुत ही जबदस वीडियो लेकर आएं जिसमें आप और चैनल पर नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि हम आपके लिसी लेटेस्ट इंट्रोस्टिंग और इंपोर्टेंट वीडियो लाते रहें जाए हिंद जाए भारत आडानी के बारे में अपने पूरे नियाय यात्रा में इन्होंने बहुत बोला कभी किसी गरीब को उठा करके कुछना चाहती हूं कि कॉंग्रेस के हैमंन्त रड़ी जो है उन्होंने कहे अडानी सटाइअअ कि राजिस्थान में जब कॉंग्रेस के अशोग गहलोग की सरकार थी तो अडानी से और वो खर्वो रुपए का काहे फंड लिया था काहे उस बेगेस्तान जा करके और अफगानिस्तान जा करके राहूल-बाबा किस्से मिलते हैं ये भी तो बताईए नियाई यात्रा के बीच में आप कहेच चले जाते हैं भारत विरोधी लोगों से मिलने के लिए ये भी तो ये भी तो बताना पड़ेगा, आप बोल दीजियेगा, एरपोर्ट मत अटानी को हम रोटी खाते हैं, तो पैसे जाता है अटानी को अब बताइए ना कि आपकी मममा साड़ी पहन करके वाइन का ग्लास ले करके चिनी मिनीचाओ चाउनीज जो भारत के विरोधी हैं उनके साथ कहें चेयर्ज करती है और जाम से जाम टकर आती है यह भी तो बताइए यह नहीं बताइएगा तो हम तो पूछेंगे ना मैं तो कहती के मैं कहके लेती हूं अब आती है बात कि एक जमाने तक 33 परसंट गुर्मेंट रेजर्वेशन बिल अटका रहा सोनिया गांधी जी ने जब इस बिल पर इस्पेशल पार्लेमेंट बैठाई गई थी तो सोनिया गांधी जी ने पार्लेमेंट के अंदर एंटर होते वक्त कहा हुआ था यह तो मेरे पति का है यह मेरे पती का है बहुत कुछ हुई के आपके पती ने इतना अच्छा सोचा想 Цकी लिए लेकिन आपके पती ने इसको पास क्यों नहीं किया यह बहुत बड़ा सवाल है तीन तलाख बिल पर जब बात हो रही थी 2017 में हमारे पिटिशन पर जब इतिहास एक जज्ज्मेंट आ चुका था और जब इस पर निया जब सुप्रिम कोट ने कहा था कि अब इस पर इस पर एक खानून बनाया जाए तब भी सोनिया गांदी जी ने यही बात कही थी यह तो मतलब ना आप हिंदू बेटियों के और माओं के आप पक्षमे है ना मुसल्मान बेटियों के और माओं के पक्षमे हैं ना कि आप निर्भया के कलाव है आप सूजे जॉडेन के इंसाफ के खिलाफ है आप कांदोनी के इंसाफ के कलाफ है चार साल की बच्ची का बालादकार जब अशोग एलोग की सरकार में होता है उसको बटी में जलाया जाता है आप उसके लिए कुछ नहीं बोलते फिर यह लड़ सकती हूं कुछ भी कर सकती हूं और खाली अपने भाई के साथ चुम्मा चाटी करती है जीप पे चड़ करती है इसके लावा कुछ नहीं करती है तो मैं पूछना चारी हूं कि संदेश खाली कहे नहीं आई प्रियांका वाडरा मनिपूर कहे नहीं गई प्रियांका वा वाडरा श्रद्धा के घर काहे नहीं गई प्रियांका वाडरा 1989 से 1991 तक कश्मीरी पंडिर की बेटियों के पास की तीन सो सतर हट जाता है तो भाई-बहन मिल करके बरफ के गोले से खेलते हो वारे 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 तुम तो बता रहे हो कि तुम भी सुरक्षित म बोले के साथ खेल रहे है क्योंके मोदी जी ते 370 हटा दिया है इसलिए पहले क्यों नहीं के चलो ठीक है प्रियांका वाडरा नहीं गई 1989 में सोनिया जी कहें नहीं गई चेहरे पर टैनिंग थोड़ी आ जाती वह तो कश्मीर था चेहरा निखरता ही वह नजर आता जाना च चाहिए था यह मुझे ऐसा लगता है कि हिंदू धर्मा को हमेशा से कॉंग्रस ने मलाइं किया है टिफेम किया है डेलोगेटरी रीमार्ग पास किया है हिंदू धर्मा के एक गेंस्ट में यह वही कॉंग्रेस है जिसने भगवान राम के अस्तित्व पर ही सवाल उठा दिय है कि यह शक्ति के खिलाफ है तो कुछ गलत तो नहीं कहा है यह तो अपने मन की बात कहा है अब यह तैयारी करेंगे के जी EVM है को गई और यह हो गया वो हो गया मुझे सिर्फ इतना बताई है जब इतना सा ऐसे कैसे समझबे नहीं आ रहा कि भीया तुम लोग खुद ऐसी ऐस हरकते कर रहे हो तुमारे को पब्लिक की नब्ज नहीं पता कि पब्लिक चाहती क्या है उल्टे सीदे बयान दे देते हो और उसके बाद जब इलेक्शन आर जाते हो तो राजा की जान EVM में बसती है मुझे यह बताईए EVM का मामला ओपन चैलेंज भी गई क्यों नहीं जान क्यों नहीं पा रहे हैं कि भाई अल्टी में तुम्हें मेहनत करनी पड़ेगी और 24 तो तुम्हारे आथ से निकल चुका है और वो जनवरी के अंदर दिखाई दे गया था कि तुम्हारा कुन्बा बिखर चुका है तुम निकल चुके हो और प्रोजेक्ट में रख थे 2049 का क्यों इतनी सी बात क्यों नहीं समझ में आती कि खेल विजन का है विजनरी अप्रोच का है तुम पता नहीं क्या क्या कर रहे हो डानी अमबानी कंफ्यूस हो और हमारे और आपके जैसे बंदे इसका रही से कसर जो हो निक खतम कर देते और आपने तो बिल्कु जैसे कसम खा पर मैंने कहा अधिली में कि अवेसी को कभी खतम नहीं होना चाहिए इस मामले में मैं थोड़ी selfish हो गई कि अवेसी जब तक है मैं उसकी कह कर लेती रहूंगी और मुझे ऐसा लगता है कि राहूल गांदी को भी कभी कभी खतम नहीं होना चाहिए क्यूंकि सबसे ज्यादा पर चाहरू भारति जंता पाटि का रहूल गांदी कर देता है हसे ज्यादा पर चाहरू और तो देखिये बात बहुत प्लेर है इससरह हम इतनी नहीं कि जो राम को लाया है भारत को मुख्या बनकर बैठा है जो भारत के लिए अपनी व इजन को बार्चाल बहुत प्लियर रखा है, जो भारत को golden era में पहुचा चुका है, और अगर ये रह गया, अगर ये रह गया, तो हम diamond era तक पहुच जाएंगे, आज भारत के civilization, सब्व्यता, संस्कार को अरब follow कर रहा है, भई, अरब follow कर रहा है, बिल्कुल, अरब follow कर रहा है, भारत के vision को, भारत की सब्व्यता को, भारत के civilization को, खतर बुला बुला करके follow करने की कोशश कर रहा है, इरान बुला बुला करके follow करने की कोशश कर रहा है, और मैं एक बात आपको और कह देती है, कि जिस तरह से Israel भारत के साथ है, ऐसे ऐसे लफंदरों को और खास करके भारत के वो मुसलमानों को जो ठरके आजम और जाइले आजम की फौच है एकदम बन करके रहना चाहिए मैं उन मुसलमानों को भी कह देना चाहती हूं जो यह दम भरते हैं कि वो जाली शेक मुसलमान हैं और डायरिक अरब से आए हैं मैं उनको भी कह देना चाहत कि वो भी पैंट उतार करके जैसे परसाए गए थे दो-चार लोगों के जिन्होंने अरब में हमास और फलस्तीन के समर्थन में नारे लगाए थे तो एकदम बंदर की तरह लाल कर दिया जाएगा यह भारती है जो इनकी लफंदर वाजी को फिर भी बरधाश कर लिया जाता है पर अब वक्तान चुका है कि अब भारत को सम्मिदान से चलना पड़ेगा दूसरी चीज़ मैं आपको बता दे रही हूँ कि राहुल बाबा ने और कॉंग्रेस ने 27 बीवियों से निकाह किया था 27 बीवियां बनाई थी एहलिया बनाया था मैंने उसी दिन जब 28 पार्टियां अलाइज होई थी तो मैंने उसी दिन कह दिया था कि यह पॉलीगेमी हुआ है पॉलीगेमी चार बीवियों के साथ होता है राहुल बाबा ने अपनी पार्टि के साथ 27 बीवियों के साथ पॉलीगेमी किया है अब निकाह तूट गया है किसी ने खुला ले लिया है किसी ने मनमुटाओ कर लिया है और सब सौतन की तरह आपस में एक दूसरे का बाल देखते हुए, 2024 में लोगसभा एलेक्षन में जनता का हाव भाव देखते हुए, 15 सीटे भी अगर विपक्षियों की आ गई, तो इन लोगों को फातिया पढ़ना चाहिए, मन्जिल तक पहुँच करें. दिदी, आपने जो बताया, that's ultimate, मैं समझ गया, लेकिन एक कहना कमेंट आया था, मैं उस कमेंट के ओपर थोड़ा सा अपना रियक्षन देना चाहूंगा, अनिल अगरवाल जी कह रहे हैं, ये राहुल बाबा नहीं, राहुल खान बोलिए, देखिए, मेरा अपना ओपिनियन ह कि राहुल बाबा या राहुल खान से मुझे कोई समस्या नहीं है, अगर मुझे समस्या होती तो नाजिय इलाही खान यहां बैठी होती है, मुझे किसी प्रधान मंत्री के मतलब किसी के प्रधान मंत्री बनने से भी कोई समस्या नहीं है, नाम के आगे खान लगा हो, सिंग लगा हो कोई लगा हो कोई दिक्कत नहीं है पई कल को नाजय दीदी जो है प्रदान मंत्री की कुरसियों बैठी है या कल को इनका बेटा कुरसियों बैठा वह मुझे कोई problem नहीं है I will celebrate problem ये खान से नहीं है problem उस mindset से है, जो हमारी existence को ही न कारता है, भारतिय संस्कृति को न कारता है, जो भारतिय संस्कृति का सम्मान करेगा, उसके नाम के आके कुछ भी लगा हुआ हो, वो भारतिय है, भाई प्रधानमंतरी बनो, तो इसलिए जब आप ये खान शब्द यूज करते हैं, तो problem है, क्यो उस mind मानसिक्ता से है, जो भारतिय संस्कृति को न कार रहा, बाकि आज जिस तरीके से हमें अनलाइटन किया, राउल गांदी की बखिया हो देडी, उस चीज के लिए बहुत-बहुत शुक्रिया, बहुत-बहुत शुक्रिया जिस तरीके से आपने समझाया, और लिटरली य गारंटी समझ में ही तब आती है, जब एक तो होता, मोदी जी कह रहा है, मुझे वोट दो, वो है पुल फेक्टर, वो तब तक काम नहीं करता, जब तक इनका पुश फेक्टर काम नहीं करता, के हमें वोट मत देना. दोस्तों आशाकरतों की वीडियो को अपने अंतक देखा होगा, और हमेशा की तरह नाजिया लाइख खांजी का दमदार और वेबाग कंदाजा आपको काफी पसंद आया होगा, जहांपे नाजिया खांजी ने पूरे विपक्ष को खास कर हम बात करें, कॉंग्रस से लेके राउल गांदी को पूरी तरह से लपेट या, खास कर जाएं राउल गांदी ने नारी शक्ति को ललका रहा है, जिसका मूत और जवाब भारत के परदान मंतरी से लेके नाजिया खांजी ने दिया, तो इसके बारे में आपके क्या विचार है, आप अपने विचार हमें कमे जय भारत